त्रिकोणमितीय अनुपात। पहले ही हम sine, sine theta, cosine, cos theta एवं टेंजेंट, टैन थीटा जैसे त्रिकोणमितीय फलन से मिल चुके हैं। ये फलन प्रायः त्रिकोणमितीय अनुपात कहलाते हैं क्योंकि उन्हें एक समकोणीय त्रिकोण के दोनों भुजाओं के लंबाई के अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाता है। दर्शाए अनुसार एक समकोण त्रिकोण ABC लेते हैं। यहाँ कोण CAB का न्यून कोण है। कोण A के संदर्भ में भुजा BC की स्थिति पर ध्यान दें। यह कोण A के सम्मुख है। हम इसे कोण A के विपरीत भुजा कहते हैं एवं AC समकोण त्रिकोण का कर्ण है एवं भुजा AB कोण A का एक भाग है। अतः हम इसे कोण A से संलग्न भुजा कहते हैं। एक समकोण त्रिकोण ABC के कोण A के त्रिकोणमितीय अनुपातों को निम्नलिखित रूप से परिभाषित किया जाता है। कोण A का साइन बराबर BC बटा AC, कोण A का कोसाइन बराबर AB बटा AC, कोण A का टेंजेंट बराबर BC बटा AB, कोण A का कोसीकेंट बराबर एक बटा कोण A का साइन बराबर AC बटा BC, कोण A का सीकेंट बराबर एक बटा कोण A का कोसाइन बराबर AC बटा AB, कोण A का कोटेंजेंट बराबर एक बटा कोण A का टेंजेंट बराबर AB बटा BC। उपरोक्त अनुपातों के लघु रूप क्रमशः sine A, cos A, tan A, cosec A, sec A एवं कॉट A हैं एवं अनुपात कोसेक A, sec A तथा कॉट A क्रमशः साइन A, cos A तथा टैन A के व्युत्क्रम हैं। उपरोक्त अनुपातों से हम देखते हैं कि tan A बराबर BC बटा AB बराबर BC बटा AC विभाजित AB बटा AC बराबर साइन A बटा कॉस A एवं कॉट A बराबर कॉस A बटा साइन A। टिप्पणी, यदि कोण अपरिवर्तित रहें तो किसी कोण के त्रिकोणमितीय अनुपातों का मान त्रिकोण के भुजाओं के लंबाई के आधार पर परिवर्तित नहीं होते। टिप्पणी, हम साइन A वर्ग, कॉस A वर्ग इत्यादि के स्थान पर साइन A वर्ग, कॉस A वर्ग आदि लिख सकते हैं। ग्रीक अक्षर थीटा का उपयोग एक कोण को दर्शाने के लिए होता है।